Hey everyone, uh, I'm back with the final lecture. I hope the final lecture uh, of this chapter. और इसमें हम आपको बताने वाले हैं एक तो ट्रेसिंग एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, जैसे आप देख रहे हो यहाँ चल ही रहा है। हमने लास्ट क्लास में सीखा था कि मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस, उससे पता लगा था कि एंसेस्ट्री कॉमन है, जैसे कि होमोलोगस स्ट्रक्चर्स हैं। भाई सिमिलैरिटी आई क्यों नहीं है, सिंपल सा लॉजिक है, है ना। तो होमोलोगस स्ट्रक्चर में सिमिलैरिटी देखी हमने, एनालोगस स्ट्रक्चर में भी हमने फंक्शंस की सिमिलैरिटी देखी। फॉसिल रिकॉर्ड्स ये बताता है कि कॉम्पोजिशन वगैरह सब सेम ही तो थे, और तब ऐसे ऑर्गेनिजम्स थे, अब कैसे हैं, उनका सारा फॉसिल कैसे बनता है, कार्बन 14 डेटिंग एंड ऑल, वो सारा हमने पढ़ा, राइट। तो वो सब हमने कर लिया। अब एक और एविडेंस ऐसा मैं बता रही हूँ, दैट इज कॉल्ड एज, इसमें थर्ड टाइप का आ जाएगा जिसको हम कहेंगे एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस, ठीक है। एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस में आप डायग्राम से ही समझ पा रहे हो, यहाँ पे ज़्यादा कुछ लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, आप ये डायग्राम देखो, ठीक है। हाँ, अरे ओके, तो इन डायग्राम्स में आप नोट करो, दिस इज अ फिश का एम्ब्रियो। आप फर्स्ट वाला लेयर देखो, फर्स्ट वाले लाइन में ये fish, salamander, turtle, chicken, sheep, human. यहाँ से थोड़ा यहाँ भी देखो सिमिलैरिटी, सैलामेंडर और फिश का तो चलो अलग थोड़ा जा भी रहा है, यहाँ देखो ये दो लेयर इनकी देखो और फिर इनके देखो डिफरेंस कैसे आ रही है। तो इन द सेंस कि आप देखो ये बेसिक डिज़ाइन तो सबकी सेम ही जा रही है ना, और यहाँ पे इनकी देखो ऑलमोस्ट सेम ही जा रही है, क्या चेंज है, कितना डिफरेंस है, कोई बहुत ज़्यादा डिफरेंस तो है नहीं। तो हमारा अभी टॉपिक ही तो यही है कि कॉमन एंसेस्ट्री है, तो ये यही तो बताता है कि एंसेस्ट्री जो है वो कॉमन है, सिमिलैरिटी फिर क्यों आई नहीं, तो अंडरस्टूड सी बात है। इसके अलावा हम और भी बायोकेमिकल सिमिलैरिटीज हम शेयर करते हैं, ठीक है, वेर इन, uh, हमारे जो बेसिक कॉम्पोजिशन है, केमिकल्स हैं, वो हम में भी वही हैं, दूसरे ऑर्गेनिजम्स में भी वही हैं, ठीक है। तो बस एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप ये बात करता है कि यहाँ से सब ऐसे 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 ओरिजिनेट हुए हो, ये है, ठीक है। तो ये इससे, अ, एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप तो हमारा यहाँ ओवर हो जाता है। अब नेक्स्ट टॉपिक जो हम लेंगे इसमें वो हो जाएगा ट्रेसिंग, नहीं, evolution by stages, evolution by stages.
तो एवोल्यूशन बाय स्टेजेस यानी इसमें हम बात करेंगे आईज ऑफ प्लेनेरिया की। देखो स्टेजेस uh, की एवोल्यूशन की बात करें तो हम सिंपल एक छोटे से प्लेनेरिया की आई का एग्जाम्पल लेंगे, जहाँ पे जो प्लेनेरिया के आईज हैं वो बहुत छोटे से होते हैं और बहुत मतलब डार्क स्पॉट्स डिटेक्ट करने भर के होते हैं। ठीक है, आप प्लेनेरिया की आपके बुक में भी है डायग्राम, कुछ ऐसा सा डायग्राम बुक में बना हुआ है। ठीक है, और इसके ऐसा करके स्ट्रक्चर्स हैं, तो इनमें आँखें हैं, आई है, बट प्लेनेरिया के अंदर ये आईज जो है it is it is used to detect light. ठीक है, ये लाइट को डिटेक्ट करता है, लेकिन यही आईज जो है वो इन्हीं इसी आई में कितना एवोल्यूशन हुआ है, कितना चेंजेस आए हैं कि ये आई जो नॉर्मल लाइट डिटेक्शन के इनके काम में आता था और इनको लाइट डिटेक्शन से ही इनको सर्वाइवल एडवांटेज मिल रहा है इससे, और यही आँखें अपने आप को और एवोल्यूशन इसमें आता गया, चेंजेस आते गए। तो जैसे जैसे जिस ऑर्गेनिज्म को रिक्वायरमेंट उस हिसाब से एवोल्यूशन हुआ और उनको सर्वाइवल एडवांटेज दिया। तो ये ऐसे करके वेरिएशंस आए हैं उनमें आँखों में, और अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरीकों से इवॉल्व हुआ और उस हिसाब से वो वहाँ ऐसे करके फंक्शन कर रहा है। तो आपको यहाँ यही समझना है, ये एक बेसिक आई है जो इन फ्लैटवॉर्म्स में आई थी और कैसे इन आँखों में, अ, फर्दर चेंजेस आए जिससे कि इवोल्यूशन हुआ और आईज कितना धीरे-धीरे कॉम्प्लेक्स होता चला गया, ये आपको समझाने की कोशिश हो रही है इस टॉपिक में। ठीक है, उसी तरीके से हम ले लेते हैं, अ, उसका विंग्स का। एक रेप्टाइल लाइक क्रीचर था, ठीक है, उनमें विंग्स होते थे और वो विंग्स अर्लियर, ये विंग्स क्या काम करता था अर्लियर जब एवोल्यूशन बर्ड्स नहीं आए थे, बिफोर बर्ड्स अर्लियर, मतलब हम यहाँ पे बात करना चाह रहे हैं बिफोर बर्ड्स, जो विंग्स होते थे, uh, wings used to provide insulation, ये विंग्स जो था वो इंसुलेशन, गर्माहट देने के काम आता था। ठीक है, ये विंग्स वाले जनरली एस इनको कहा भी आर्कियोप्टेरिक्स बोला जाता है कि यहीं से आए थे रेप्टाइल्स और बर्ड्स, क्योंकि ये ऐसा रेप्टाइल था जिसमें विंग्स भी होता था, तो और बर्ड लाइक आगे का फेस, विंग्स सब होता था और नीचे रेप्टाइल वाले उसके पूरे बॉडी थी, तो आर्कियोप्टेरिक्स बोलते थे उसको। तो उनका ऐसा कि, अ, बर्ड्स इंसुलेशन जो है वो विंग्स से इंसुलेशन का काम होता था। विंग्स पहले उ-, उस त-, समय बर्ड से पहले विंग्स फ्लाइंग के काम में नहीं आता था, इंसुलेशन गर्माहट दिया जाता था। लेटर ऑन वहाँ से फिर इवॉल्व हुए बर्ड्स और वही विंग्स बाद में फ्लाइंग के काम आया, नॉट द इंसुलेशन। तो ऐसे करके देख रहे हो आप कैसे धीरे-धीरे चीज़ें इवॉल्व हो रही हैं, कैसे धीरे-धीरे चीज़ें चेंज हुई, जो ओरिजिनलिटी थी वो कैसे बदली ज़रूरत के हिसाब से एंड एवोल्यूशन हुआ। So this is what the evolution by stages teaches you कि धीरे धीरे स्लोली अर्लियर वो जिस भी फॉर्म में आया हो वो वही फॉर्म में आगे नहीं गया, उसमें इवोल्यूशन हुआ, चेंजेस हुए और जिस भी ऑर्गेनिज्म में वो जो भी काम कर रहा है वो उसको उस हिसाब से सर्वाइवल एडवांटेज दे रहा है और वो उतना ही उसमें ज़रूरत है। ठीक है, चेंजेस इतना सारा भी ना हो जाए कि बॉडी को संभालना मुश्किल हो जाए ना बच्चों, ये भी तो देखा जाता है, ऐसे नहीं है कि रैंडम चेंजेस हो जाए, नो, ऐसा नहीं होता। ठीक है, तो ऐसे करके धीरे धीरे एवोल्यूशन हुआ और इसने बहुत सारा ऑब्वियसली टाइम लिया है। हम जब एवोल्यूशन की बात कर रहे हैं तो मिलियंस ऑफ ईयर्स से नीचे कुछ भी नहीं होता है, मतलब you know if you take अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट एराज तो हम मिलियंस ऑफ ईयर्स की ही बातें करते हैं। ठीक है, अब खैर इस पे आने से पहले आपको मैं थोड़ा सा समझा दूं। हम समझाएंगे आपको नेचुरल सिलेक्शन और आर्टिफिशियल सिलेक्शन। ठीक है, natural selection, nature selects the best, यहाँ पर ह्यूमंस डू द सिलेक्शन और this takes million of years और this is fast. तो मैं आपको क्या समझा रही हूँ, मैं ये समझा रही हूँ कि देखो नेचुरल सिलेक्शन में बहुत सारे ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म है, उसमें जो भी फिट आता है करंट सिचुएशन के हिसाब में वो नेचर खुद ही सेलेक्ट कर लेता है और जो फिट नहीं आता उसको नेचर अपने आप डिस्कार्ड कर देता है, राइट। तो ये होता है। तो जो सेलेक्ट हो गए वो सर्वाइव कर जाते हैं, जो सेलेक्ट नहीं हुए वो सर्वाइव नहीं करते हैं। ये नेचर का है और ऐसा होने में मिलियंस ऑफ ईयर्स लग गए। अभी जैसे करंट सिचुएशन में जो भी ऑर्गेनिज्म इस माहौल में रह सकता है वो ही हैं, जो इस माहौल में नहीं रह सकता वो सेलेक्ट नहीं हुए हैं, वो गए, एक्सटिंक्ट हो गए वो। तो जो एक्सटिंक्ट हो रहे हैं वो वही तो हो रहे हैं ना जो, अ, इन माहौल में, बदलते माहौल में सर्वाइव नहीं कर पा रहे हैं। वेयर एज आर्टिफिशियल सिलेक्शन क्या होता है, ह्यूमंस करते हैं, जो हम हाइब्रिडाइजेशन प्रोग्राम्स करवाते हैं, करते हैं, वो सारा ह्यूमंस कर रहे हैं, तो उसमें ह्यूमंस खुद ही सेलेक्ट कर रहे हैं। अब आप खुद सोचो, ह्यूमंस को तो बस एक ओरिजिनल बेस्ट वेराइटी मिलनी चाहिए, तो उस बेस्ट वेराइटी से ह्यूमंस खुद ही तरह तरह के और बेस्टेस्ट वेराइटीज़ को क्रिएट कर लेते हैं। तो when humans are easily doing this, आ रही है आपको बात समझ में कि ह्यूमंस आसानी से ये काम कर रहे हैं तो इनका थोड़ा फास्ट होता है। लेकिन पॉइंट ये नहीं है कि ह्यूमन आसानी से कर रहे हैं, पॉइंट ये है कि ये जो सिलेक्शन प्रोसेसेस है, नेचुरल सिलेक्शन भी तो हो रहा है ना, नेचर भी तो यही काम कर रहा है, बस हम ये है कि हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा जल्दी कर रहे हैं, बट नेचर में यही चीज़ें तो हो रही हैं। तो नेचुरल सिलेक्शन अपने स्पीड से हो रहा है और ह्यूमन का जो सिलेक्शन है वो अपने स्पीड से हो रहा है। अब इसी का एक छोटा सा एग्जाम्पल हम देख सकते हैं यहाँ पर। अब आपको मैं ले चलती हूँ उस डायग्राम पे। यहाँ पे देखो आप, यहाँ पर, अ, तो इन ये वाइल्ड कैबेज है और वाइल्ड कैबेज से देखो कितनी सारी वैरायटीज डेवलप हुई हैं। There is a kale, there is a cab, red cabbage, uh, green cabbage, broccoli, cauliflowers, kohlrabi. तो ये सारे जो सिलेक्शंस हुए हैं, ठीक है, वो ह्यूमंस के ज़रूरत के हिसाब से उन्होंने करे हैं। यहाँ पर एंसेस्टर है ये वाइल्ड कैबेज, ठीक है, यहाँ से इन्होंने क्या-क्या नहीं डेवलप किया। यहाँ से इन्होंने जैसे कि कैबेज बनाया, कैबेज को इन्होंने क्या रीज़न से बनाया, मतलब इनके अपने ज़रूरत थे। जैसे, अ, जो कैबेज है इन्होंने कैबेज बनाया है टर्मिनल बड्स के लिए and short distances between the leaves, ठीक है, you can note down terminal buds and short distances between लीव्स, ठीक है। आ, तो दोनों कैबेज का यही वाला हो जाएगा। ब्रोकली क्या है? It is cluster of sterile, कहाँ लिख दूं मैं? I think, uh, मैं इसको बाहर करके ही लिख देती हूँ। ब्रोकली, ठीक है, इट इज फॉर रीजन किसका क्या है वो लिख लो आप लोग, है ना, for flower cluster and stem, ये है ब्रोकली का रीजन, ठीक है, for flower cluster, cluster and stem. यहाँ पर क्लस्टर मैं उसमें डाल देती हूँ, for flowers and stem, cluster इसमें डालेंगे कॉलीफ्लावर में, cauliflower for flower cluster, for flower cluster sterile flower, ठीक है। ये तो हो गए इनके। कोलराबी ये हो गया सोलन स्टेम के लिए। सो द पॉइंट इज कि इनके अलग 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 जो हैं वो क्या बोलते हैं, रीजंस हैं इनको डेवलप करने के। जैसे इसका रीज़न है कि बड टर्मिनल चाहिए था, लीव्स में कम डिस्टेंसेस चाहिए थी, है ना, कैबेज इसलिए बना दिया इन्होंने। ब्रोकली की इनका जो फ्लावर, अ, जो है वो चाहिए और स्टेम चाहिए, तो उसके लिए इन्होंने ब्रोकली डेवलप कर ली। क्लस्टर फ्लावर्स करने के लिए स्टेराइल फ्लावर्स का इन्होंने कॉलीफ्लावर बना दिया, एंड then कोलराबी बनाया कि सोलन स्टेम चाहिए। तो जैसा इनका रिक्वायरमेंट वैसा इन्होंने एक वाइल्ड कैबेज से इन्होंने बनाया। तो अब तक हम क्या पढ़ रहे थे, अब तक हम यही तो पढ़ रहे थे कि एंसेस्टर तो एक है, जैसा ज़रूरत वैसा ह्यूमंस ने क्रिएट किया अपने अकॉर्डिंग। तो नेचर में भी बच्चों एवोल्यूशन में एक्चुअली यही हुआ है कि एंसेस्टर तो एक था, फिर जैसे जैसे चेंजेस होते गए, माहौल बदलता गया, ऑर्गेनिज्म चेंज होते गए, और उस हिसाब से फिर वेराइटीज़ जो है वो डेवलप हुई। वो वहाँ यही तो समझाना चाह रहे हैं आपको। जब से हम वो ट्रेसिंग एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप पढ़ रहे हैं तब से हमारा एक्चुअल टॉपिक यही है तो this is how the artificial selection works and this is how the natural selection also works. ठीक है, बस ये है कि, अ, आर्टिफिशियल सिलेक्शन ऐसे करके थोड़ा जल्दी हुआ और नेचुरल सिलेक्शन जो है वो होने में टाइम लेता है या बहुत धीरे-धीरे होता है। ठीक है, तो दिस इज, uh, ये तो हो गया। अब आपको मैं थोड़ा सा आप वापस लेके चलती हूँ उस पॉइंट पे जहाँ पर हमने ये देखा था, मतलब, अ, एवोल्यूशन जो हुआ, चेंजेस कैसे आ रहे हैं, वेरिएशंस जो हैं वो कैसे हो रहे हैं। तो वेरिएशंस हो रहे हैं बच्चों because there are, uh, changes in the DNA. ठीक है, जर्म सेल में चेंजेस आ रहे हैं और वो चेंजेस कैसे हो रहे हैं, मतलब इतना डिफरेंस नेचुरल सिलेक्शन जो होता है वो कहाँ से हो रहा है, तो it is actually the copying mechanism. जो डीएनए कॉपिंग मैकेनिज्म है वो बिल्कुल अलग अलग तो क्या मतलब, अ, वहाँ पर वो हो रहा है। डीएनए कॉपिंग मैकेनिज्म में कॉपिंग के दौरान चेंजेस आते हैं और सिंस कॉपिंग के दौरान चेंजेस आते हैं तो वेरिएशन धीरे-धीरे एक्यूमुलेट होता चला जाता है और आफ्टर द एक्यूमुलेशन वो फिर कुछ नया, कुछ डिफरेंट बन के आता है। तो डीएनए में वो कोड्स में वहाँ चेंज आता है जो कि वो फिर बाद में अलग-अलग, अभी जैसे कि फॉर एग्जांपल एक सिंपल सा लॉजिक ले लो आप, वायरसेस जो पैंडेमिक में वायरस आया था, जो ओरिजिनल वायरस था वो तो कुछ और था। अब वहाँ से धीरे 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 जब एवोल्यूशन हुआ तो अब का जो वेरिएंट वेरिएंट वो बोल रहे हैं वो क्या कहना चाह रहे हैं, वेरिएंट वो यही तो कहना चाह रहे हैं कि, अम, नया आ गया है, कुछ डिफरेंट आ गया, कुछ अलग आ गया है, समझ रहे हो। तो ऐसे करके चेंजेस आते हैं या वेरिएशंस आते हैं। ठीक है, तो ये तो था नेचुरल एंड आर्टिफिशियल सिलेक्शन, कैसे यहाँ पर, अ, एक वाइल्ड कैबेज एंसेस्टर से डिफरेंट वेराइटीज डेवलप हो गई, and it is actually the DNA copying mechanism जो basic role in sexual reproduction भी प्ले करता है एंड इवन एवोल्यूशन का बेसिक स्टेप है। ठीक है, तो ये तो ये था। अब थोड़ा सा समझ, समझते हैं, is evolution, is evolution a progress और प्रोसेस। एवोल्यूशन जो है वो एक, अ, बेसिकली तो प्रोसेस ही है जिससे कि धीरे धीरे evolution is a process by which slow and gradual changes take place in organism in the due course of time. ठीक है, तो एवोल्यूशन एक उसके हिसाब से देखें तो एक सिंपल प्रोसेस है। Okay, but evolution, uh, actually progress हम नहीं बोल सकते हैं। टेक्निकली अगर आपको कहा जाए इज एवोल्यूशन अ प्रोग्रेस, जैसे, अ, प्रोसेस तो हम बोल सकते हैं, evolution is a process, uh, process by which variations take place in organisms in the due course of time. जैसे जैसे टाइम निकलता जाता है वैसे वैसे वेरिएशंस आते जाते हैं ऑर्गेनिज्म में। तो ये, अ, एक प्रोसेस माना जा सकता है, ठीक है, एक प्रोसेस के तौर पे भी देख सकते हैं, पूरा कंप्लीट प्रोसेस भी नहीं बोलना है। लेकिन जहाँ बात आती है प्रोग्रेस की, जहाँ आपको कहा जाए कि क्या एवोल्यूशन प्रोग्रेस है, तो आपको कहना है नहीं। क्यों नहीं प्रोग्रेस है? तो एक्चुअली एवोल्यूशन एक प्रोसेस हो रहा है ना जिसमें वेरिएशंस आ रहे हैं ऑर्गेनिज्म में, चेंजेस आ रहे हैं, और चेंजेस की वजह से हर समय ऑब्वियसली टाइम लेके कुछ नया, कुछ डिफरेंट ऑर्गेनिज्म क्रिएट हो रहे हैं। ऐसा नहीं है कि जैसे, अ, ह्यू-, हम जो बोलते हैं ना कि चिंपैंजी, अ, मतलब हमारे एंसेस्टर्स जो थे वो एप्स थे, मंकीज थे, मंकीज थोड़े थे। हमारे एंसेस्टर्स जो थे वो उस दौरान के अर्ली मैन जो होते थे वो थे, है ना। अभी जो चिंपैंजी या मंकी आप बोलते हो वो नहीं थे, वो खुद भी एवोल्यूशन का एक पार्ट है। यानी जो ओरिजिनल पॉपुलेशन था वहाँ से निकल कर एक तरफ चिंपैंजीज बने, एक तरफ गोरिल्ला बने, एक तरफ मंकीज बने, एक तरफ हम बने। तो we all are the descendants, हम उनसे नहीं आए हैं। मतलब ये जो चिंपैंजी, मंकी, गोरिल्ला और ओरांगुटन ये जो है, ये, ये हम उनसे नहीं आए हैं, वो खुद भी उन्हीं से आए हैं जिनसे हम आए हैं। तो ये वो काइंड ऑफ ब्रांचिंग हुआ, अंडरस्टूड? यहाँ पर ब्रांचिंग हुआ। इसीलिए आपकी बुक में एक, अ, डायग्राम भी है जहाँ पर वो एक बच्चा टॉप पे सीढ़ियों पे खड़ा है। तो एवोल्यूशन का ऐसे स्टेप वाइज तो देखना ही नहीं है कि हम टॉप पे हैं, नहीं, हमसे बेहतर तो बल्कि बैक्टीरिया है जो उस ज़माने में भी थे जब अर्थ बना था, मतलब शुरुआत के दौर पे प्रोकैरियोट्स, तब से आज तक चले आ रहे हैं। तो अपने से बेटर तो वो हुए ना, हम तो बाद में आए हैं और जान कब तक है ह्यूमंस का रेस वो पता नहीं। तो उस हिसाब से बात हो रही है। तो, अ, प्रोग्रेस किस हिसाब से हुआ है? प्रोग्रेस तो बैक्टीरिया ने किया कि वो हर एनवायरनमेंट में ढल गया, हमने क्या प्रोग्रेस किया? तो इसीलिए प्रोग्रेस नहीं बोलेंगे हम। हाँ, प्रोग्रेस बस इतना हुआ है, only the only progress that took place was development of simple to complex structures. जैसे कि आई, आई का पढ़ा था ना कि आँखें आई तो सही, लेकिन जैसे ज़रूरत पड़ा वैसे वैसे उसमें चेंजेस आते गए, तो वो एक ज़रूर प्रोग्रेस बोल सकते हो कि सिंपल, सिंपल स्ट्रक्चर से कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स बना। तो स्ट्रक्चर वाइज आप प्रोग्रेस बोल सकते हो, लेकिन ये नहीं कह सकते कि ह्यूमंस एकदम टॉप पे हैं बाकी के नीचे नीचे से, ऐसा नहीं है। All of us are actually the branch, branch से ही बने हैं हम लोग, ठीक है। तो एवोल्यूशन को एज अ प्रोसेस ही देखना है। प्रोग्रेस अगर पूछे तो आपको कहना है प्रोग्रेस वैसे नहीं है, क्योंकि जो भी अभी करंट में जो भी ऑर्गेनिज्म है वो ओरिजिनल पॉपुलेशन से ही डिसेंट हुए हैं, तो कोई प्रोग्रेस नहीं है, वो खुद भी बेचारे प्रोसेस के पार्ट है, ठीक है। अ, प्रोग्रेस हो अगर बोलना ही है तो सिर्फ सिंपल से कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म का डेवलपमेंट हुआ है, वहाँ प्रोग्रेस बोल सकते हो, ठीक है। तो ये आप अगर क्वेश्चंस आता है तो इसको इस तरीके से डील करना है। और आपका लास्ट टॉपिक आ रहा है ह्यूमन एवोल्यूशन। तो मैं ह्यूमन एवोल्यूशन आपको, अ, बता देती हूँ कि क्या है। तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ ह्यूमन एवोल्यूशन, ठीक है। I will just make a pathway. सबसे पहले tree, uh, it used to be tree shrews, tree shrews, फिर आए प्रोसोमियंस, ये थे अर्ली एंथ्रोपॉइड्स, ठीक है। देन आए Dryopithecus, then Ramapithecus, then Australo, Australopithecus, then Homo habilis, Homo erectus, इसको यूँ ले जाती हूँ मैं, होमो Neanderthalensis, then Cro-Magnon man, and then finally Homo sapiens. तो ये जो पाथवे है आपको ये ध्यान रखना है, this is the pathway of कैसे, मतलब ये आपको ऐसे रटना नहीं है तो मैंने बता दिया है पहले, बिल्कुल ट्री श्रीज बिल्कुल अर्ली अर्थ अभी स्टार्ट होके कुछ वही हुआ था, कुछ आगे ईराज में एंट्री मारी थी तब में ये लोग ये चीज़ें थी। फिर ड्रायोपिथेकस थोड़ा बिल्कुल अर्ली मैन, ये लोग सब अर्ली मैन वाले ग्रुप हैं, ठीक है, उस ये सब लोग ऐसे चलते थे चार लिम्स पे। फिर आए होमो इरेक्टस, यहाँ से ये सीधा होना सीखे, खड़े हुए, इरेक्टस, इरेक्ट हुए, है ना, और दो पैर से चलने लगे। फिर और इनकी, इनके ये उस समय ये वाले जो स्कल साइज वगैरह थी ये भी बहुत बड़ी स्कल साइज होती थी इनकी, और ये स्नाउटेड थोड़ा सा एज ए माउथ भी वो था। धीरे धीरे ये पीछे गया, ये थोड़ा वो हुआ, यू नो इंटेलिजेंस वगैरह इम्प्रूव होता गया, और फाइनली होमोसेपियंस। तो अभी का जो जनरेशन है वो होमोसेपियंस का है, ठीक है। तो इस तरीके से ह्यूमंस का एवोल्यूशन हुआ है। और, अ, इनके जो भी पहले, अ, ट्रेसेस बोलते हैं जो पाया गया था वो ऑस्ट्रेलिया, सॉरी अफ्रीका में पाया गया था, ठीक है। और पहले लोगों को यूँ लगता था कि जो ह्यूमंस हैं, अ, सिंस अलग-अलग ऑर्गेनिज, अलग-अलग एरियाज़ में, जैसे कि आप अफ्रीका चले जाओ उनका एक पर्टिकुलर अफ्रीकन फेस होता है जो हम इजीली पहचान जाते हैं। चाइना में चले जाओ, जापान में चले जाओ, इन सब ए-, हर जगह का एक अपना अपना एक पर्टिकुलर वो होता है ना फेस, जिससे हम पहचान भी जाते हैं ये तो यहाँ का नहीं लगता। तो पहले लोगों को लगता था कि ये सेम स्पीसीज़ के शायद नहीं है क्योंकि अलग दिखते हैं, लेकिन भले ही चाहे कोई भी रेस हो, कोई भी कलर हो, कोई भी इस तरीके आंखें में वैरायटी हो, कुछ भी हो, we all belong to one single species that is homo sapiens, चाहे वो कहीं का भी हो। उनका डीएनए चेक हुआ, सब चीज़ सबका सेम है। तो when DNA same means there is no change. तो we all are humans all over the world and on this ground the chapter is over. जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि होपफुली आपका ये लास्ट एंड फाइनल लेक्चर होगा, तो बिल्कुल मैंने सारा टॉपिक इस फाइनल लेक्चर में कवर अप कर दिया है। So this is your, uh, chapter. थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन इसको ध्यान से पढ़ो, क्योंकि ढंग से पढ़ोगे तभी बेटा आगे कुछ हो पाएगा, ठीक है। तो लेक्चर्स ध्यान से देखो, बहुत बार देखो, बार बार देखो, और then only you will get to understand the chapters is, ठीक है। और चैप्टर इज ऑल डन, तो ज़्यादा खींचने से मतलब नहीं है। आप फटाफट अब मैं इसको रैप अप कर रही हूँ यहाँ पे। You take care and will see you with another chapter and NTSE questions of course. Till then take care and goodbye.